बंद कर लो मुँख खोलो मुख खोलो यह अपने पता चल रहा है किस साइड वे बग रहा है अपने को इदर कर लो कि अजिए कपर के जो खाली का साथ कि पोलो कि कर दो कि पुराना होगे ना है यह ज़िए होता जाएं तो बस यह परीका घुट लगा दूए ज्यादा आई परेशनी आए न पहले लेफ लगा दूए वहापनी शर्फेस के अलदी समोटना कि जगर बाँ दो तिन दिन बाँ दो एक ही बार में सेट लेफ कि यहां से प्रेस करके जिसे मुह खूल होगा उससे आइडिया लग जाता है उससे आइडिया लग जाता कि डिस्लोकिशन कि चना भेरा खाने में मेरे पूमुह नड़ु हो Right कि अपने आप चबाने से आपने अप लगशी है और रहोर।ikes आपने लिए gigmus यह कili कि अपने ब्सक्राइब एक फोवा भीकोपिंदे कर दो कि आप बाधि पउल कई लुक्राइब कोछ अ बिदाए बश अ को कर दो होखें अ कि अज तो इस निए तो इस अज आण है तो यह त यह थे ना जिसमें हो यह अगा ठीजिए आज चलते हैं अपना अपर लिंप है ना अपर लिंप में सबसे परे तो सबसे बड़ा जोईंट है शोल्डर बहुत परेशानी लोगों को आज करने उसके बाद एलबू है उसके बाद यह है कारकल तीन चीजें हैं सामने तीनों जोईंट है त है कि ने क्या बिम्मारे होतीशंट पर टोड़ कि हुम कंठी इस क्यारत हित जीस्त कणा पर बंड़ वहा कंदिशन ए कि आत जैसे आपने हुआ साै टीका सलेटिश्क के बारे में देखा था-ट है साइटिए यह संजाने के लिए ऐसे है फ्रोजन शोल्डर है रोजनशोल्डर हां कंदे की एक पोजिशन है किस्तित है किस कारण से हुआ है यहां आप्को एम्राइम पता सबेगे और निदान ने हुए तब तक उसको आप फ्रोजनशोल्डर ही कंग अगा जो नियुक्वितिका में जब पूह दैगनोस नहीं हो तब तक आप उसको साइटिका ही कहोगे वैसे ही आप प्रोजन शोल्डर इसी दिए कते हैं उसका डाइगनोस प्रोपर नहीं है बस शोल्डर फी जो कहा दो उपर नहीं जा रहा है या पीछे नहीं जा रहा है मॉम्मेंट जो बना है उसका हुआ है रिस्टिक्ट हो गया थोड़ा सा इसलिए इंदिक्पत आने लग जाते हैं अब उसकी जब विमारे कराते हैं तो उसमें फिर आता है अडेश्यूगेश्यूकायाटि सोल्डर है। टेंड़ोन आईटी से बिस्ट आईटी से डिस्लोकेशन है। कोई लिगामेंट एकुए सिस्ट है। बहुत सारी सीचेशन है अंदर उसकी बिमारें। इतरी सारी मिमारे संब दनी मेंगार्यूए। लेकिन सब मैनेज़ेबल है, सारे कि सारे मैनेज हो जाती है इसमें वह यह टियर जहां होता है, वह अरसनिय पेन होता है जो पेशेंट आएगा आपके पास कोजन छोड़ ड्रका है तो उसमें अरसनिय पेन होगा, तो दर्द इतना ज्यादा होगा कोई हाथ लगा दे तो दर्द टकरा जाए तो दर्द नहीं अरसनिया तो वह समझ जाना कि इसको टीयर है अंदर उसमें सबसे पहले थेरेपी नहीं करना है, उसमें लेफ लगाना है तो उससे हीलिंग भी हो जाएगी, स्विलिंग भी कम हो जाएगी, पेन भी कम हो जाएगी उसके बाद थेरेपी करेंगा तो उसको भी आराम मिलेगा रहो यदि उस कंडिशन में अपन थेरेपी करेंगे तो हो सकता है उसका पेन बढ़ जाए तो कोशिश ही करने के severe condition में एक दिन दो दिन लेव करवा तो उसके बाद तेरेपिकर हो तो अच्छा लगेगा उसको जल्दी ठीक हो जाता इसमें छोल्डर के हाक भाद सबसे ज्यादा मुश्कील होती इसमें टीक करना मुश्कील होता है थीक थीक टो हो ता है लेकिन समय 3 दो कर दो करें, असे ि साथ चल्मिंट रॉषानी कि ऐसे चल्मीय के भिछियाँ 1 मिट युजा जाका हुआ मोडेक वर पेश टोके ही, देक रहे रहेे हितने को रखेश हैं, पिच्छित कनेुटत कीणी जो फर रहा हुआ थीन पृप्र ही, यौría पीछिता हुआ कि फ्रस के ल कुछ भी वो सकता है, नदर कोई भी कंडिशन हो सकती है वो तो एमराई से पता चलता है नेक्रोसिस का तो कहीं का भी आपको एमराई के बिना पता चले गए नहीं और जब पता चलेगा तो टाइम बहुत जङदा हो चुका होगा यज़ अपन स्म्टम्स की साब चेश होता तो पेन नहीं ना उसमें और तो नया कुछ होता ही नहीं अब दर्द से तो कैसे पता करें गाए यह नेक्रोसिस है या कुछ ए लेकर सोल्डर कुछी भी जोईन्ट का जो नेक्रोसिस होगा वापको अमराइई में ही पता चलेगा ब यह पीन किलर न कोर्त का संद नर्ट कई हमेचा करता है हमेशा मुस्सल्स पर काम कि यह मस्कुलेर आपको पेन है तो आपको आराम मिलेगे तो शोल्डर की कोई सी भी स्थित्थी हो, वो सब अभी प्रोसेस आपको बताएं, उसी से ठीक होना है, चाहिए कोई सी भी कंडिशन उसमे हो, अपना जो टेक्निक है, वो सबसे फास्ट है इस मामले में, यैनि कैसी भी कंडिशन होगी, तब भी ओरों से जल्दी ठीक कर पाएंगे उसको, ज़ि अपन किसी चीज को एक जिन में ठीक कर रहे हैं, सामने वला छह महएने लगें उसको ठीक करने में हैं, एतना उंतर है, तो जो एक साल में कर देते हैं, इतना उंतर है, पेशेंट आएं अब एक सिटिंग करोगे तो फुदी कर देगा अब तक अराम नहीं मिला जो आज ही मिल गया एक इस टिंग नहीं उतना अंतर है दोनों में करते हैं तक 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 थोड़ा सा मुवमेंट आता है फिर उसके बाद वापस से जाना हो तो यह खेल चलता रहता है उसमें अखुलता नहीं चोड़ा है इसमें यही है कि शुरू में ज्यादा लंबी सिटिंग करने की जरूद नहीं पर्दी देग दो दिन तीन दिन मेक जीमम बहुत है इतनी सिटिंग कर दो उसके बाद लेप लगवा तो दो तिन दिन फिलाल तो यह जिन नहीं होता है तो आखिनी तो मेक जीम हो जाता है और एक बार आपने 70% ठीक कर दियां तो 100% तो अपने आप हो जाएगा तो 70% का आप को करना है तो 70% इसमें आपने आप हो जाएगा दूबार नहीं आएगा वह आपके पास आपने 10 और एसे तेनी स्का एल्बो आजाता है तो यह सब रात में जोबी प्रोब्लम में आपको आने वाली हो शरवाई कि बिना नहीं आएगी एक सिद्धान बेठालो दिमाउप में उर्पेरों में जो भी समष्या आपको आने वाली हो जो यह वो बिना लंबर पर प्रेशर के आईगी नहीं, यह सीधा सा सिद्धानत है, जब तक आप इन चीजों को मैनेज नहीं करोगे, जदी आपको छोल्डर हो गया, तो आपको सर्वाइकल को भी ठीक करना है, तब जाके उसका पेन मैनेज कर पाऊगे आप जल्दी, नरु का इ तो हाथों में कोई भी समझ चाहowगी, सर्वाइकल से होगी, सर्वाइकल को भी मैनेज करना है, औरdes नरंबर को आपको मैनेज करना है, और anad meaning में कोई भी समझ चाहowगी, तो आपको थोरे चीछ को पर भी करना है, थोड़े सी ग्रीजन, इस्पाहिन का, वहां से जब निकलती नर्वसारा सिस्टम वही तो कंट्रोल की रिनेलर्व की हर ब्रांच एक एक और लों को कंट्रोल करती है, तो यह सिधा सा सिद्धान लेकर जब अपने चलते हैं, अपने लिए चीज़ें आसान होत देख सकती है, शोल्डर में कोई ऐसी इस्टती आया हूँ, एलबो में कोई इसी इस्टती आया हूँ, आपका जिन्होंने इडिटेट किया हो ठीक नहीं हुए हूँ, क्या कारपर टर्नल के ऐसे कोई केस आया हूँ, आते हैं कारपर टर्नल भी काफी टिपिकल कंडिशन है, यह कई बाइस में यहां पर लिगामेंट्स हैं जो सिंक हो जाते हैं, जो मोडन वाले तो कट कर देते हैं उनको, अपनो कट करने की जरूद नहीं परते अगनी करम कर कर देते हैं, जिसमें ठी हो जाते हैं. अब बिना ग्यान वाले तो पंदा हो यह जो एक देंगे ठीक कर दें लाओ तियर नियो जाए पही इसका बीफी आई नियो तो अपनों को प्रेक्टिकली ज्यादा आपको प्रिफेक्ट इन भाकी थिए तो गया है कि मेडिकल साइंस ने बनाई हुई यह सारी और अपना जो कहां मेडिकल साइंस से बाहर का है टोटली अबनि यह प्रॉजन शोल्डर यह अडिस्व केप्सुलाइटी शोल्डर यह यह और वह जब टेक्निक एप्लाई करते हैं उनके इसाफ से थीक होना ही नहीं नहीं चीए यानि उसकी एनाटोमी बदलना ही जी किसी भी आलत में लेकिन आपन तुरंती बदल देते हैं दो दिन में तीन दिन में आप करके देख लो बातों होते हैं मारा आई करा लो सब पता है तो वो चीजें अलग है पर वो ठीक है अपन को समझने के लिए जरूरी है अपन को फोलो उसी को करना है समझाना भी उसी बाशा में लोगों को प्रमान जरूरी आजकर प्रमान की हो है अपना आई रेटन सबसे इसी दिए पिछले होई हैं लोग प्रूफ तो कुछ होता नहीं है और बातें करते रहते हैं बस वो अमने ये ठीक कर दिया थीक होने लगता है जिसमें तो चिलाने लग जाते हैं अरे ठीक होगा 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 के लिए वो पेरामेटर बिल्कुल नॉर्मल आ जाने चाहिए तब जाके वो मानेंगे दुनिया तब मानेगी आपके काम को जो पेरामेटर मेडिकल साइन ने आपके किसी भी डिजीज के लिए जो सेट किया है वो पेरामेटर पे आपकी दौरा की वी चिकिस्था के बाद सब कि अरवा ना करते हैं तब दो मानें नहीं तो कोई नहीं माने आप जिल्दा प्रोगा तो इसलिए अधर डालो कि टेस्टिंग कराने अपन क्या दड़ते हैं तो तो दूबरा जाज कराने से अपनों ॥ उसका साइंस आपको पता है कि अपने डर मुझे पता है कि मैं डिसक बल्गो साथ जिनके अंदर करदेता हूं भी कि अपनी और अधर स secular होता है ऑग करा कि आट चेंज आता है करते हैं तो हम जो करते हैं इसके पीछे यह साइन्स है और इससे यह काम होना है बस वह चीजा हमें मालूम होना है तो फिर अपन का डर ही नहीं है लोगों को फेस करने से बिल्कुल नहीं गवराया है वह गएका तो जांच करा किया नहीं आप क्योंको मेडिकल साइंस ने तो आपको बता रखा है उनको पड़ा रखा है सब इसके बाद यह कुछ नहीं होता है तो इसके बाद यह अंदर नहीं जाता है कंदे में इस प्रोजिंश ओडर हो जया तो यह कोई दवाइसर उससे ठीक नहीं होगा आपको अप्रेटी कराना पर आज की पे थी है मौड़न तो आएलवे तो हजारों साल पुराना है पर अपने के ध्यान ने दिया हमने मैंने हर चीज यहीं से निकाली आएलवे से हर चीज वहीं से लुख लिए तो पढ़ने का नजरिया मेरा अलग था आप लोग पास होने के लिए हम भी पढ़े हैं लेकिन हमने फिर्ची किसा के लिए फूप पढ़ाई की तब जाकी यह चीज है समझ में आने लगे हैं आज हो कौन आता है कि पढ़ाई किसे पी इस नियंगे हिए हम उतर देखें इस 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 अधिन पासएप के साय था जिस्टोने सरवाइकल दिश्टोनिया या कौन साथ है आँ इसरवाइकल दिश्टोनिया एक साइड में जाता रहता है पुराना हो जाए तो बहुत मुश्किल काम है विष्टोन है के अपना भी रिजल्ट लवोग गाई है रेशो साट परसेंट ही हो जाते हैं चादीद परसेंट नहीं होता है कुई कारण वह है कि जितना ज़्डा पुराना होगा उतना ही दिक्कत आएगी जुकता है है 2016, shift to the body मात्रा भढ़ते है, त लिष्टोप से थे पूटे सब्सक्राइब भढ़ते हैो दिश्टोणे हमसिने मेन दिश्टोर मोखना कोई नी बताएगा न जुनिवेडिक्व साइंस बताएगी, न कोई डोक्टर बताएगा कि मेरास with by decision को पर की मात्रा आप अपके उसको कंट्रोल करके चलो पर के मात्रा बढ़ी हुई ऐसको कंट्रोल करो मेडिसिन अपते जो भी मुत्रल जो मेडिसिन को दो अपने शन अपने भी कर हूं और और इसमें थेरेपी यही होती है अपना जो प्रोसेस चलता है सरवाइकल का वही प्रोसेस आपको जो बताएंगे वही करना है उसी से हो जाता है साल बर के अंदर-अंदर का इधी पेशेंट आ गया तो ठीक हो जाएगा तो बहुत मुश्खिल हो गया ना आठदस साल पुराना है तो यह मान के जो उसको बोल तो आपका डेढ़ दो साल लगने लिया तरह को थी बोने में अधी तो दिखो हो जो आदमी जब बीमारी में जो समझे की जाएगा तो पर ऐसा कुछ नहीं है तीक हो जाता है पर उसको बोल दो एक साब में साब बोलता हु पर देते हैं आदमी दो से तीन भी जाते हैं कई यह पर ठीक हो जाता है तो इससे समय उसमें लगेगा टाइम उसका लंबा चलता है तो दो साल भी ज्यादा नहीं है क्योंकि पूरी जिन्दगी ऐसे निकालेगा इस पी उम्रोर कम हो जाती है पिस्टोंने वाले की एज है हो जाती है ज्यादा नहीं जीपाता है तो टेंशन में खतम हो जाता है तो इसलिए बढ़ी है उससे आराम मिलता चला जाएगा दिंदीन है तो अबक्षिटोंने सरवेहिकल पे नहीं होता बोडी में कहीं भी हो सकता है कि किसी भी किसी पार्ट का डिश्टोंने आऊ-पैक क कि यह ज़ाते हैं कि नर्वोस शिस्टम का मसल्स की उपर से कंट्रोल हड जाना कोई कंट्रोल में रहा ता उसका अनेच्छी गति हो जाती यानि इच्छा निलती है अनेच्छी गति हो जाती तो तो फिरेपीस सही हो जाते है कि यहां रहता है गिर्नी जा एक ख़ल की तरह यह आज़ा कोन आ रहा है बताते जाते हैं आके बेठना है बस कि यह अठा लो फुल बुक्स होगे रहा है मूद इस बार लेड़ जो आप सीधे लेड़ जो कि यह अधे लेड़ चांटेशन को उल्टा लेटा देते हैं महां से शुरुआते हैं तो और लंबर करते हैं अपने बुजेंगासन में तो वो करने के बाद फिर जब पेशेंट सीधा होता है वहां से उसका छोल्डर की थेरेपी चालो हो जाती है इसमें क्या होता है कि में तो इस पैन का अपनों को जो बेसिक प्रोसेस है वो फोलो करना है उसके बाद फिर दूब